नमस्कार, YouTube channel Anuniverse Study में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे HSSC परीक्षा TAXATION INSPECTOR, जो एडवर्टाइजमेंट नंबर ग्यारह बटे दो हज़ार पंद्रह और कैटेगरी नंबर दो के अंतर्गत 30 JULY 2017 को EVENING SHIFT में आयोजित हुई। और यह इस परीक्षा की सीरीज़ नंबर 8 में हरियाणा राज्य जीके से संबंधित पूछे गए 25 प्रश्नों में से हमने पहले 13 प्रश्नों को पार्ट एक में डिस्कस किया, बाकी प्रश्नों को हम PART 2 में डिस्कस कर रहे हैं। शुरू करते हैं प्रश्न। अंतरजातीय विवाह करने वाले दंपति को हरियाणा में कितनी राशि दी जाती है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, 1 लाख रुपए। हरियाणा सरकार ने मार्च 2016 में अंतरजातीय विवाह के लिए दिए जाने वाली प्रोत्साहन राशि को पचास हजार रुपये से बढ़ाकर एक लाख एक हजार रुपये कर दिया था। और हरियाणा के दलित लड़के अथवा लड़की को गैर दलित जाति में विवाह करने पर मुख्यमंत्री सामाजिक समरसता अंतरजातीय विवाह शगुन योजना के तहत एक लाख एक हजार रुपये दिए जाएंगे। अगला प्रश्न है, महाभारत में भीष्म का वास्तविक नाम क्या था? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, देवव्रत। इस प्रश्न में थोड़ा सा विस्तार से मैं जाना चाहूँगा। भीष्म अथवा भीष्म पितामह महाभारत के सबसे महत्वपूर्ण पात्रों में से एक थे और भीष्म पितामह गंगा तथा शांतनु के पुत्र थे और उनका मूल नाम देवव्रत था। इनके दूसरे नाम गंगेय, शांतनव, नदीज, तालेकेतु आदि हैं। भगवान परशुराम के शिष्य देवव्रत अपने समय के बहुत ही विद्वान व शक्तिशाली पुरुष थे और महाभारत के अनुसार हर तरह की शस्त्र विद्या के ज्ञानी देवव्रत को किसी भी तरह के युद्ध में हरा पाना असंभव था। उन्हें संभवतः उनके गुरु परशुराम ही हरा सकते थे, लेकिन इन दोनों के बीच हुआ युद्ध पूर्ण नहीं हुआ और दो अति शक्तिशाली योद्धाओं के लड़ने से होने वाले नुकसान को आंकते हुए इसे भगवान शिव द्वारा रोक दिया गया। इन्हें अपनी उस भीष्म प्रतिज्ञा के लिए भी सर्वाधिक जाना जाता है जिसके कारण इन्होंने राजा बन सकने के बावजूद आजीवन हस्तिनापुर के सिंहासन के संरक्षक की भूमिका निभाई और इन्होंने आजीवन विवाह नहीं किया, वह ब्रह्मचारी रहे। इसी प्रतिज्ञा का पालन करते हुए महाभारत में उन्होंने कौरवों की तरफ से युद्ध में भाग लिया था और इन्हें इच्छा मृत्यु का वरदान प्राप्त था और ये कौरवों के पहले प्रधान सेनापति थे जो 18 दिन चले महाभारत के युद्ध में सर्वाधिक 10 दिनों तक कौरवों के प्रधान सेनापति रहे थे। युद्ध के अनेक नियम बनाने के अतिरिक्त इन्होंने अर्जुन से न लड़ने की भी शर्त रखी थी और शिखंडी को सामने कर अर्जुन ने बाणों से इनका शरीर छेद डाला और बाणों की सैया पर ये पड़े पड़े इन्होंने अनेक उपदेश दिए और जहां पर भीष्म पितामह बाणों की सैया पर लेटे थे वह जगह अब नरकरतारी तीर्थ के नाम से प्रसिद्ध है जो कुरुक्षेत्र में है।
अपनी तपस्या और त्याग के कारण ही ये अब तक भीष्म पितामह कहलाते हैं और इन्हें ही सबसे पहले तर्पण तथा जलदान दिया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विधानसभा क्षेत्र अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित नहीं है? इस प्रश्न में थोड़ा सा कॉन्ट्रडिक्शन है। अगर मैं चारों ऑप्शन की बात करता हूं तो दिए गए ऑप्शन में वर्तमान में झज्जर और बावल ये अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित विधानसभा सीटें हैं, बड़ौदा और नारनौल ये दोनों सामान्य श्रेणी की सीटें हैं। मैं थोड़ा सा विस्तार से बताना चाहूँ, जो बड़ौदा है यह वर्ष उन्नीस सौ सतासठ से 2005 तक आरक्षित सीट थी, लेकिन वर्तमान में यह सामान्य सीट है। लेकिन यह प्रश्न HSSC की परीक्षाओं में चार से पाँच बार इसको पूछा गया है। आंसर की में इसका आंसर नारनौल है, लेकिन मैं इस प्रश्न को टिक नहीं कर रहा हूं क्योंकि इसमें दो सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हैं और दो सीटें सामान्य श्रेणी की हैं। अगर मैं बड़ौदा की बात करता हूं तो बड़ौदा सोनीपत लोकसभा सीट के अंतर्गत आता है और यहाँ वर्तमान में श्री कृष्ण हुड्डा कांग्रेस से विधायक हैं। झज्जर की बात करें, झज्जर से गीता भुक्कल विधायक हैं कांग्रेस पार्टी से और यह रोहतक लोकसभा सीट के अंतर्गत आता है और अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित विधानसभा सीट है। और बावल की बात करें, बावल गुरुग्राम लोकसभा सीट के अंतर्गत आता है और रेवाड़ी जिले में है और यह एक अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीट है और बावल से भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बनवारी लाल विधायक हैं। नारनौल, नारनौल भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा सीट के अंतर्गत आने वाली सामान्य श्रेणी की विधानसभा सीट है, जहां से ओम प्रकाश भारतीय जनता पार्टी की तरफ से विधायक हैं। अगला प्रश्न है, हरियाणा राज्य के किस कवि ने सांगों की रागनी कथा लिखी? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी, इनमें से सभी। सभी ने सांगों की जो रागनी कथा है उसको लिखा है। अगला प्रश्न है, सदा बहने वाली नदी कौन सी है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी, यमुना नदी। यमुना नदी गंगा की प्रमुख सहायक नदी यमुना हरियाणा की भी महत्वपूर्ण नदी है और यह पूर्व में हरियाणा को उत्तर प्रदेश से अलग करती है और यह उत्तराखंड राज्य के गढ़वाल हिमालय में स्थित बंदरपूंछ के पश्चिमी ढाल पर यमुनोत्री हिमनद से 6330 मीटर की ऊंचाई से निकलती है। यमुना ताजेवाला के उत्तर में कलेसर के समीप हरियाणा के यमुनानगर जिले से राज्य की सीमा में प्रवेश करती है तथा फरीदाबाद जिले के हसनपुर नामक स्थान से पूर्व की ओर मुड़कर उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में प्रवेश करती है। अंबाला, कुरुक्षेत्र, करनाल, हिसार आदि जिलों के बड़े क्षेत्रों के लिए यह नदी सिंचाई का मुख्य साधन है तथा इन क्षेत्रों में सिंचाई पश्चिमी यमुना से निकाली गई नहरों द्वारा की जाती है। यमुना हरियाणा और उत्तर प्रदेश के सीमावर्ती क्षेत्र में 320 किलोमीटर की लंबी सीमा रेखा भी बनाती है। अगला प्रश्न है, घरौंडा नगर निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, करनाल जिले में। करनाल लोकसभा क्षेत्र से एक विधानसभा सीट है घरौंडा और यह शहर दिल्ली के उत्तर पश्चिम में पैंसठ मील की दूरी पर है। करनाल से 11 मील की दूरी पर यह स्थित है। जीटी रोड पर स्थित होने के कारण यहाँ बहुत से ऐतिहासिक इमारतें हैं, जैसे मुगल सराय, गेटवे, कोस मीनार और वर्तमान में हरविंदर कल्याण यहाँ बीजेपी से विधायक हैं। अगला प्रश्न है, संत सूरदास ने संगीत की शिक्षा किस आचार्य से ली? इस प्रश्न का सही उत्तर अगर मैं बताना चाहूँ, इसमें भी थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्शन है, क्योंकि यह प्रश्न दो बार पूछा जा चुका है HSSC की परीक्षाओं में। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो प्रश्न पत्र के जो क्वेश्चन मेरे पास हैं, यह HSSC परीक्षा फील्ड INSPECTOR 30 जून 2017 को आयोजित हुई थी EVENING SHIFT में, और इस परीक्षा में भी प्रश्न पूछा गया था, संत सूरदास ने संगीत की शिक्षा किस आचार्य से ली? तो दिए गए ऑप्शन में जो सही उत्तर था वो था संत हरिदास, और इस प्रश्न में जो सही ऑप्शन जो उत्तर है वो है श्री वल्लभाचार्य। आंसर शीट की अगर हम बात करें उस हिसाब से, और संत हरिदास इसमें भी दिया गया है। तो ये कॉन्ट्राडिक्शन है कि इन दोनों में से किसको माना जाए, क्योंकि अगर हम बात करें वल्लभाचार्य भी सूरदास के गुरु गुरु थे, तो एक चीज़ आप इसमें देख सकते हैं कि अगर ऑप्शन में वल्लभाचार्य नहीं है तो आप संत हरिदास पे टिक कर सकते हैं, अगर वल्लभाचार्य दिया है तो आप वल्लभाचार्य पे टिक करें। थोड़ा सा मैं बताना चाहूँगा, जो सूरदास हैं उनका जो नाम है वो कृष्ण भक्ति की अजस्त्र धारा को प्रवाहित करने वाले भगत कवियों में सर्वोपरि है, और ये शाश्वत ब्राह्मण और जन्म से अंधे थे। और आधुनिक फरीदाबाद जिले के ग्राम सिंही में एक ब्राह्मण कुल में जन्मे सूरदास बाद में मथुरा आगरा मार्ग पर स्थित गऊ घाट नामक स्थान पर बस गए थे। और इनके जो पिता का नाम रामदास था वो भी एक गायक थे, और इनकी भेंट आगरा में श्री वल्लभाचार्य से हुई और बाद में ये उनके शिष्य बन गए। सूरदास जी द्वारा लिखित पांच ग्रंथ बताए जाते हैं, सूरसागर, सूरसारावली, साहित्य लहरी, नल दमयंती, ब्यालो। और भारतीय साहित्य के आकाश में सूरदास को सूर्य कहा गया है। मौलिक उपमाओं के लिहाज से सूरदास अद्वितीय कवि और सिंही गांव में इनकी कुटी पर हर वर्ष सूर जयंती मनाई जाती है। आईने अकबरी तथा मुतकबूत तवारीख के अनुसार सूरदास को अकबर के दरबारी संगीतज्ञों में भी माना जाता है। 1573 ईस्वी में गोवर्धन के निकट पारसोली गांव में इनकी मृत्यु हुई थी।
अगला प्रश्न है, शारीरिक विकलांगों के लिए आवासीय विद्यालय कहाँ पर है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, पानीपत में। अगला प्रश्न है, माटी का मोल उपन्यास के लेखक कौन हैं? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, जय नारायण कौशिक। जय नारायण कौशिक हरियाणा साहित्य जगत में जगत में आदर के साथ लिया जाने वाला नाम है। विभिन्न विद्याओं में लिखी तकरीबन 80 पुस्तकें उनकी रचना क्रम की गवाही देती नजर आती हैं। हरियाणा साहित्य अकादमी के निदेशक रह चुके कौशिक सांस्कृतिक अकादमी व हरियाणा इंसाइक्लोपीडिया के भी सलाहकार रह चुके हैं। अगला प्रश्न है, गुड़गांव गुड़गांव के सबसे प्राचीन उद्योगों में किसका निर्माण हुआ? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, कार। क्योंकि गुड़गांव में 1981 में मारुति उद्योग स्थापित हुआ था और उन्नीस सौ तिरासी में इसकी प्रोडक्शन शुरू हुई। क्योंकि जो मारुति सुजुकी है वह इंडिया लिमिटेड सामान्यतः मारुति और इससे पूर्व में मारुति उद्योग लिमिटेड के नाम से जाना जाता था। और मारुति का जो मुख्यालय है वो नेल्सन मंडेला रोड नई दिल्ली में स्थित है और 2002 में मारुति का निजीकरण भी हो गया था। अगला प्रश्न है, ताजेवाला नामक स्थान से हरियाणा की कौन सी नहर निकाली गई है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, पश्चिमी यमुना नहर। यह हरियाणा की सबसे पुरानी नहर है और यह यमुना नदी के पश्चिमी किनारे से ताजेवाला नामक स्थान से निकाली गई है। 3226 किलोमीटर लंबी इस नहर से करनाल, अंबाला, हिसार, रोहतक, सिरसा, सोनीपत जिलों के साथ साथ राजस्थान और दिल्ली के कुछ भागों की लगभग पाँच लाख हेक्टेयर भूमि की सिंचाई भी होती है। अगला प्रश्न है, हरियाणा में कितने गांव हैं? इस प्रश्न में अगर हम दिए गए ऑप्शन की बात करें और इस परीक्षा में अगर आंसर की की बात करें तो इस प्रश्न का जो उत्तर दिया गया है वो आंसर की में दिया गया है छः हज़ार सात सौ उनसठ। और अभी हाल ही में जो परीक्षा हुई थी मैं बताना चाहूँगा, यह परीक्षा हुई थी असिस्टेंट सेक्रेटरी की 13 अगस्त 2017 को EVENING SHIFT में, और यह प्रश्न इस परीक्षा में भी पूछा गया था। और प्रश्न आप देख सकते हैं, संपूर्ण हरियाणा राज्य में कितने गांव हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर था 6841। तो यहाँ पे जो एग्जैक्ट वैल्यू है वो 6841 है, क्योंकि ये जो संख्या है यह 2011 की जनगणना के अनुसार है। मैं थोड़ा सा विस्तार से हरियाणा के बारे में बताऊंगा कि जो हरियाणा का गठन हुआ 1 नवंबर 1966 को हरियाणा राज्य जब पंजाब से अलग हुआ, सत्रहवें राज्य के रूप में भारत के अस्तित्व में आया।
और उस समय हरियाणा राज्य में सात जिले थे। हरियाणा के गठन के समय अंबाला, करनाल, रोहतक, महेंद्रगढ़, हिसार, जींद और गुड़गांव। गुड़गांव का वर्तमान में नाम गुरुग्राम है। और वर्तमान में हरियाणा में 22 जिले हैं। बाईसवां जिला चरखी दादरी है जो 16 नवंबर 2016 को बना। और चरखी दादरी के जिला बनने के बाद हरियाणा के दो राज्य चरखी दादरी और रोहतक दो ऐसे जिले हैं जिनकी सीमाएं किसी दूसरे राज्य को स्पर्श नहीं करती हैं। और वर्तमान में प्रशासन की सुविधा की दृष्टि से हरियाणा को छः मंडलों में विभाजित किया गया है। अंबाला, रोहतक, हिसार, गुरुग्राम ये पुराने चार मंडल हैं। करनाल और फरीदाबाद ये दो नए मंडल हैं। रोहतक मंडल के अंतर्गत सर्वाधिक पाँच जिले आते हैं और हरियाणा का बाईसवां जिला चरखी दादरी भी रोहतक मंडल के अंतर्गत आता है। और हरियाणा में बहत्तर उपमंडल हैं, तिरानवे तहसील हैं, पचास उप तहसील हैं, एक सौ चालीस ब्लॉक हैं, एक सौ चौवन कस्बे हैं, छः हज़ार दो सौ बारह पंचायतें हैं और छः हज़ार आठ सौ इकतालीस गाँव हैं, एक सौ उन्नीस पंचायत समिति हैं और इक्कीस जिला परिषद हैं, इक्कीस नगर पालिका परिषद हैं और दस लोकसभा सीटें हरियाणा में हैं, जिनमें से दो सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हैं, अंबाला और सिरसा। और हरियाणा में नब्बे विधानसभा सीटें हैं, जिनमें से सत्रह सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और Anuniverse Study को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी ही हाजिर होते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।